हाल ही में विजनौर में कालागड की हाथी शाला में वन्विभाग द्वारा हाथी के बच्चे सावन का चौथा जन्म दिन मनाया गया नमस्कार मैंने थी और आप देख रहे हैं बातें यूपी की मौनसून पेट्रोलिंग के दौरान हाथियों की एहम धूमिका होती है यूपी उतरखन सीमा से सटा एलिफेंट क्याम्प कालागड कॉर्बिट टाइगर रिजर्व है इस क्याम्प में वन्विभाग करनाटका से नौ जंगली हाथियों को लाया था चार साल पहले एक हाथिनी ने दो अगस 2018 को एक बच्चे को जन्म दिया वन्विभाग के अपसरों ने हाथि का नाम सावन रखा हालाकि जन्म के समय सावन का नाम शंभू रखा पर कॉर्बेट टाइगर रिजर्व के अधिकारियों ने सावन माह के जन्म के कारण उसे बाद में सावन नाम दे दिया इसके बाद विभाग पिछले चार सालों से हाथी का जन्व दिन बड़ी धूम धाम से मना रहा है सावन की मा का नाम कंचमबा है सावन के जन्व दिन पर सावन और उडगी मौसी गंगा को अच्छी तरह से सजा रहा है इस अवसर पर वन्विभाग के हाथी कपिला और गजराज ने भी केक का खूब आनन्द रुठाया वदादे वर्तमान में बिजनौर की हाथी शाला में केवल चार हाथी बचे हैं इन चारों को वन्वे सुरक्षा के लिए प्रसिक्षन दिया जा रहा है ये तो थी विजनौर के हाथी शाला के सावन की बात पर अब आईए हम अपने देश के बारे में भी बात कर लेते हैं कि वर्तमान में देश में हाथियों की अस्थिती क्या है भारत के 28 राज्यों में से 16 राज्यों में भारती हाथी पाए जाते हैं वर्तमान में हाथियों की सबसे अधिक संख्या करनाटिका राज्य में है हाथी की सबसे अधिक आबादी वाले छित पशिमी घाट के रक्षिनी भाग उत्तर पूर्वी भारत, मध्य भारत और उत्तरी भारत है हालिया रिपोर्ट के मताबिक साल 2012 में भारत में हाथियों की आबादी लगभग 31,368 थी जबकि साल 2017 में ये गिरकर 27,312 हो गई अपरेल 2022 में केंडरी एवन मंत्राले ने उत्रप्रदेश में हाथी रिजर्व बनाने को सैध्धान्तिक मंजूरी दे दी है उत्रप्रदेश का तराई छेत्र दुधवा टाइगर रिजर्व और पीली भी टाइगर रिजर्व को मिला कर यूपी का ये पहला तराई एलेफेंट रिजर्व बनेगा भारत में हाथी आवासों का क्रिशी भूमी में परिवर्तन, मानो हाथी संघर्ष और हाथी कॉरिडोर की कमी, बागो द्वारा हाथियों का शिकार आदि हाथियों की आबादी में गिरावट के मुख्य कारण है हाथी को भारतिय वनेजीव संरक्षन अधिनयम 1972 और साइट्स की संरक्षित प्रजातियों की सूची में लुप्त प्राया घोशित किया गया है इसके संरक्षन के लिए किये गए प्रासों के बारे में बात की जाए तो भारत सरकार ने साल 2010 में रास्टिय वनेजीव बोर्ड की स्थिती समिती की सिफारिश के आधार पर हाथी को देश का रास्टिय विरासत पशू घोशित किया था फरवरी 1992 में जंगली भारतिय हाथियों की स्वतंत्र आबादी बढ़ाने के लिए राज्यो द्वारा प्रोजेक्ट एलिफैंट वित्तिय और तक्नीकी सहायता प्रदान करने के लिए शुरू किया गया था दक्षणी एशिया में हाथियों की अवैध हत्या की निगरानी के लिए साल 2003 में माई की प्रोग्राम शुरू किया था अब आपकी चानकारी के लिए बता दे कि हमारे भारत में कुल 32 हाथी रिजर्व हैं सिंग भूमी हाथी रिजर्व है भारत का सबसे बड़ा हाथी रिजर्व है भारत का सबसे पुराना हाथी रिजर्व सिंग भूमी हाथी रिजर्व ही है जो 4529 वर किलोमेटर की रेंज मे फैला हुआ है साथी भारत में कुल 10 माई की साइट्स हैं जो हाथियों के अवैद शिकार को रोकने आवास निर्माण और सुरक्षा के लिए काम करती है फिल्हाल आज की हमारी इस वीडियो में बस इतना ही इस वीडियो में दी गए जानकारी आपको कैसी लगी कॉमेर सेक्षिन में लिखकर जरूर बताएं और यूपी से जुड़ी ऐसी तमाम जानकारी के लिए देखते रहें बातें यूपी ही